नमस्कार, आप देख रहे हैं Dtv Bharat और आपके साथ मैं हूं निभा सिंह। बिहार में कोरोना संक्रमण को देखते हुए सरकार ने जो पहला lockdown था वो 15 मई तक रखा था, उसके अलावा बढ़ाकर फिर 25 मई तक lockdown को कर दिया था और फिर कोरोना संक्रमण के घटते ग्राफ को देखते हुए 1 जून तक lockdown लगा दिया था। यानी कि संक्रमण की गति जिस तरह से धीमी पड़ रही थी, सरकार उसको मद्देनजर रखते हुए lockdown की अवधि को लगातार बढ़ाते जा रहे हैं, क्योंकि फिलहाल बिहार की स्थिति ठीक है, लगातार जो आंकड़ा है कोरोना संक्रमण का वो कम होते जा रहा है। और अब खबर आ रही है, सूत्रों के मुताबिक lockdown 4 लगने जा रहा है। हम आपको बता दें कि सरकार आज इसको लेकर के बड़ा फैसला करने वाली है। क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की मीटिंग होने वाली है, जिसमें आज सरकार ये बड़ा फैसला लेगी कि lockdown 4 लगेगा या नहीं, और अगर लगेगा तो किन किन चीजों पर पाबंदी होगी। खबर ये आ रहा है कि इस बार lockdown 4 में लोगों को थोड़ी छूट मिलने जा रही है। हम आपको बताते हैं कि क्या कुछ छूट मिल सकती है इस lockdown 4 के दौरान। बिहार में सख्ती के साथ lockdown के पालन का नतीजा है कि पिछले चंद हफ्तों में कोरोना का संक्रमण हर दिन 15,000 से घटकर 1500 तक पहुंच गया है। सूत्रों की माने तो सरकार अभी lockdown की सीमा बढ़ाए रखना चाहती है ताकि कोरोना का संक्रमण बढ़े नहीं। साथ ही कई मामलों में छूट देने की संभावना जताई जा रही है। माना जा रहा है कि दुकानों के खुलने के समय में भी छूट मिल सकती है। फिलहाल शहरी इलाकों में सुबह 6 से 10 बजे तक दुकानें खुल सकती है। देखिए, फिलहाल अनुमान लगाया जा रहा है कि कई सारी चीजों में छूट मिलने वाली है इस lockdown 4 के दौरान। लगातार कोरोना संक्रमण के ग्राफ में गिरावट आ रही है, जिसको देखते हुए सरकार बड़ा फैसला लेने वाली है। हम आपको बता दें कि किन चीजों पर छूट मिल सकती है और किन चीजों पर छूट नहीं मिल सकती है। तो बता दें कि सूत्रों के मुताबिक अब सभी दुकानों को ऑड इवन के तर्ज पर खोलने की छूट दी जा सकती है। देखिए, lockdown जब नहीं लगा था, कोरोना संक्रमण बढ़ रहा था, तो ऑड इवन में वैसे भी दुकान खुल रहे थे, यानी कि अल्टरनेट करके एक दिन आ, कुछ के दुकान खुले, एक दिन कुछ और चीजों की दुकान खुले। तो इसको लेकर फिर से सरकार ये फैसला ले सकती है। बुधवार, शुक्रवार को कोई दुकान खुलेंगी, मंगलवार, बृहस्पतिवार, शनिवार को कुछ दुकानें खुलेंगी। जानकारी के मुताबिक अब लोगों को कहीं जाने के लिए पास बनाने की छूट मिल सकती है, यानी कि कहीं भी लोगों को जाना है तो वो पास बनवा सकते हैं। इस चीज को लेकर के सरकार पूरी तरह से छूट दे सकती है, लेकिन शादी विवाह और श्राद्ध क्रम में कोई छूट नहीं मिलेगी। किसी प्रकार की संभावना जताई नहीं जा रही है कि शादी विवाह या फिर श्राद्ध क्रम में छूट मिलेगी, क्योंकि ये बहुत ज्यादा रिस्की हो सकता है, क्योंकि शादी विवाह और श्राद्ध क्रम में कई संख्याओं में लोग एकत्रित होते हैं। फिलहाल एक हफ्ता के लिए lockdown बढ़ाया जा रहा है। आज क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक होने वाली है, इसमें बड़ा फैसला सरकार ले सकती है और ये डिसाइड कर सकती है कि बिहार में lockdown फोर के दौरान किन किन चीज़ों पर छूट दे सकती है। हमने अनुमान लगाया है, लेकिन देखना बाकी रहेगा कि सरकार किस तरह से बिहार के लोगों को छूट देती है। तो फिलहाल 20 दिन से बिहार में lockdown लगा है और आगे क्या कुछ निकल कर सामने आता है वो देखना बाकी रहेगा। ऐसे ही अपडेट हम देते रहेंगे आपको। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहें Dtv Bharat के साथ। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।